अभी डाउनलोड करें NileshClasses ऐप और अपने बोर्ड एग्जाम की अभी से तैयारी शुरू कर दें। यहाँ आपको आपके बोर्ड एग्जाम से रिलेटेड सारी चीज़ें मिल जाएंगी। तो लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है या आप इसे गूगल प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं। हे गाइज, कैसे हो आप लोग? स्वागत है आपका NileshClasses यूट्यूब चैनल में। गाइज हम लोग जो 100 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन के सीरीज चला रहे थे, ठीक है, उसमें हम आगे के क्वेश्चन इस वीडियो में देखेंगे। मैं आपको बताना चाहूंगा कि पिछले वीडियो तक हमने 80 क्वेश्चन को, जी हाँ गाइज, एक से लगाई 80 तक पिछले वीडियो तक हमने क्वेश्चन को सॉल्व कर लिया था। इसमें हम इसके आगे के प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। तो अगर आप अभी तक उन प्रश्नों को नहीं देखे और देखना चाहते हैं तो उन सारे वीडियोज का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, जी हाँ गाइस, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में पूरी प्लेलिस्ट का लिंक मैं डाल दूंगा और जाकर वहां आप उन लेक्चर्स को यानी उन वीडियोज को देख सकते हैं, ठीक है। और गाइज अगर आप व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं तो उसका भी लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है। और अगर आप हमारा कोर्स बाई करना चाहते हैं, आई होप आप जानते होंगे कि हम आ, आपको आपके लिए पूरा का पूरा कोर्स तैयार किए हैं सारे सब्जेक्ट का, ठीक है। तो उसके लिए मैं आपसे पेमेंट लेता हूँ फोर नाइन नाइन, चार सौ निन्यानवे रुपये। तो अगर आप लेना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में सारी जानकारी है कि कैसे लेना है, ठीक है। एक पीडीएफ फाइल है, उसे डाउनलोड कर लीजिएगा, उसमें सारी जानकारी है और उसमें नोट्स का सैंपल भी दिया गया है कि आपको नोट्स कैसा मिलेगा, ठीक है। तो आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन को चेक कर सकते हैं ज़्यादा ज़्यादा जानकारी के लिए, ठीक है। चलिए अब हम आगे क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर ये आप लोग का 80 तक हमने सॉल्व कर लिया था। इक्यासी नंबर क्वेश्चन देखते हैं। देखिए इक्यासी नंबर क्वेश्चन है, आप स्क्रीन पे देख सकते हो, खड़ी बोली गद्य का व्यवस्थित विकास कब से हुआ। ओके गाइज, ये क्वेश्चन है और आ, आप इसका ऑप्शन है 18वीं शताब्दी, 19वीं शताब्दी, 21वीं शताब्दी, 17वीं शताब्दी। तो देखिए इसके लिए क्वेश्चन नंबर इक्यासी है, इसके लिए ऑप्शन सही है फर्स्ट, ठीक है। 18वीं शताब्दी से खड़ी बोली गद्य का व्यवस्थित विकास प्रारंभ या प्रारंभ हुआ या शुरू हुआ, ठीक है। चलिए उसके बाद हम क्वेश्चन नंबर बयासी देखते हैं। क्वेश्चन नंबर बयासी है, आप लोग देख सकते हो, अरे यायावर रहेगा याद किस विधा की रचना है, ये आप लोग का क्वेश्चन है, ठीक है। आप लोग देख सकते हो स्क्रीन पे। तो देखिए इसके लिए ऑप्शन है संस्मरण, यात्रा वृत्त, आत्मकथा, रेखा चित्र। तो देखिए मैं आपको बताना चाहूंगा क्वेश्चन नंबर बयालीस बयासी के लिए, मैं देखिए बयासी बयालीस बोलने वाला था, इसके लिए माफी चाहता हूँ, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर बयासी के लिए, ठीक है, फर्स्ट ऑप्शन सही है संस्मरण, ठीक है। अरे यायावर रहेगा याद संस्मरण विधा की रचना है, क्लियर है आपको। चलिए उसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर तिरासी, ठीक है। तिरासी क्वेश्चन क्या है कि मेरा परिवार किस विधा की रचना है। ओके गाइज, मेरा परिवार किस विधा की रचना है, ठीक है। और देखिए इसमें आपका ऑप्शन दिया है रेखाचित्र, संस्मरण, जीवनी, रिपोर्ताज। तो देखिए मेरा परिवार जो है ये भी संस्मरण विधा की रचना है, क्लियर है आपको। तो इसके लिए भी, इस क्वेश्चन के लिए भी आपका ये ऑप्शन सही है, क्लियर है आपको। आई होप यहां तक आपको सारी चीजें क्लियर हो गई होंगी, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं तिरासी के बाद चौरासी नंबर आप लोग देख सकते हो, हिंदी का प्रथम यात्रा वृत्त है। ओके गाइज, हिंदी का प्रथम यात्रा वृत्त आई होप आप लोग जानते होंगे। ऑप्शन है आपका कलम का सिपाही, सरयू पार की यात्रा, परीक्षा गुरु, पथ के साथी, ठीक है। तो हिंदी का प्रथम जो यात्रा वृत्त है, ठीक है, वो है सरयू पार की यात्रा। इसको हिंदी की, ठीक है, या हिंदी का प्रथम यात्रा वृत्त यानी यात्रा वृत्तांत अभिधा की रचना माना जाता है, ठीक है। उसके बाद देखिएगा इस क्वेश्चन नंबर पचासी है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर आप लोग आप लोग का पचासी क्या है कि बीस कन्या अपराधीन पुष्पहार कहानी संग्रह है, ठीक है। गाइज इस इस क्वेश्चन का मुझे आंसर नहीं पता है, ठीक है, इस क्वेश्चन का आंसर मुझे नहीं पता है। क्वेश्चन नंबर पचासी का आप देखिएगा, आप ढूंढ लीजिएगा, ठीक है, आप देख लीजिएगा कहीं भी नेट पे या कहीं अपनी बुक में कहीं भी इसको ढूंढ सकते हैं, ठीक है। तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर छियासी है। क्वेश्चन नंबर छियासी क्या है कि अमरकांत का जन्म किस सन में हुआ। ओके, अमरकांत जी एक काफी प्रसिद्ध लेखक हैं, ठीक है। तो देखिए क्वेश्चन नंबर जो छियासी है, ठीक है, इसके लिए ऑप्शन दिया है उन्नीस सौ बाईस ईस्वी, उन्नीस सौ पच्चीस ईस्वी, उन्नीस सौ बीस ईस्वी, उन्नीस सौ तीस ईस्वी, ठीक है। तो देखिए अमरकांत जी का जन्म आप लोग कहीं भी देखोगे, ठीक, कहीं भी इसको आप अपनी बुक में, शायद बुक में तो इन, आ, नहीं है, ठीक है, लेकिन नेट पे सर्च कर इससे इनके विकिपीडिया में पढ़ सकते हो, ठीक है। इसके लिए ये ऑप्शन सही है, इनका जन्म उन्नीस सौ पच्चीस में हुआ था, ठीक है। क्वेश्चन नंबर छियासी का सही ऑप्शन आप लोग का ख है, ठीक है, आ, ये सेकेंड है, ठीक है। अमरकांत जी का जन्म उन्नीस सौ पच्चीस ईस्वी में हुआ था, ठीक है। उसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर सत्तासी आप लोग के स्क्रीन पे है, कर्मनाशा की हार मुर्दा सराय, ठीक है, एक ही में मुर्दा सराय तथा भेड़िए कहानी संग्रह है। एक बार मैं और क्वेश्चन को पढ़ता हूँ, कर्मनाशा की हार मुर्दा सराय तथा भेड़िए कहानी संग्रह है। ओके, और इसमें आप लोग ऑप्शन देख सकते हो, दिया है जैनेन्द्र, शिव प्रसाद सिंह, अज्ञेय, धर्मवीर भारती, ठीक है। तो देखिए जो क्वेश्चन नंबर सत्तासी है इसके लिए आपका ये सेकंड ऑप्शन सही है, शिव प्रसाद सिंह, ठीक है। कर्मनाशा की हार मुर्दा सराय भेड़िए शिव प्रसाद सिंह का कहानी संग्रह है। क्लियर है आपको क्वेश्चन नंबर सत्तासी, ठीक है। चलिए अब क्वेश्चन नंबर अट्ठासी हम देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर अट्ठासी है, अलग अलग वैतरणी गली आगे मूर्ति है, किस विधा की रचना है। ओके, इन दोनों की विधा पूछ रहा है, ठीक है। तो देखिए क्वेश्चन नंबर जो अट्ठासी है, ठीक है, इसके लिए ऑप्शन है कहानी, उपन्यास, नाटक, आत्मकथा। क्लियर है। तो देखिए इसके लिए सही ऑप्शन की अगर बात करें, ठीक है, तो ये सेकंड है उपन्यास। अलग अलग वैतरणी गली आगे मूर्ति है, ये दोनों उपन्यास विधा के रचना है, ठीक है। आई होप आप लोग को क्लियर हो गया होगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन आप लोग देख सकते हो अट्ठासी के बाद नवासी, ठीक है। उसने कहा था सुखमय जीवन बुद्धू काटा, बुद्धू का काटा, ठीक है, बुद्धू का शायद बुद्धू का काटा लिखा है, ठीक है, ओके। उसने कहा था, ठीक है, उसके बाद सुखमय जीवन, उसके बाद बुद्धू का काटा, कहानी है। ओके, किसकी ये तीनों कहानियां हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नवासी है, ठीक है, और इसमें आपका ऑप्शन दिया है जीपी श्रीवास्तव, जयशंकर प्रसाद, चंद्रधर शर्मा गुलेरी, प्रेमचंद, ठीक है। तो देखिए ये तीनों जो रचनाएं हैं, ठीक है, ये, ठीक है, ये आप लोग की कहानी संग्रह है किसकी, तो चंद्रधर शर्मा गुलेरी की, ठीक है, आप लोग ये याद रखिएगा। ओके, ठीक है, ये आप लोग याद रखिएगा तीनों के तीनों की। उसने कहा था सुखमय जीवन और ये बुद्धू का कांटा, ठीक है, ये चंद्र शर्मा जी की गुलेरी भी, चंद्र शर्मा गुलेरी की, ठीक है, कहानी संग्रह है, ठीक है, यानी कहानी विधा की रचना है, ठीक है। उसके बाद चलिए नवासी के बाद हम क्वेश्चन नंबर नब्बे देख लेते हैं, ठीक है। देखिए क्वेश्चन नंबर नब्बे है कि बीस थका, ठीक है, बीस सॉरी बीस थका बोल दी, बीप, ठीक है, बीप थगा, ऐसी ऐसी रचनाएं हैं कि क्या बताऊं गाइस, ठीक है। परंपरा, कोठरी की बात, शरणार्थी, कहानी संग्रह, क्लियर है। बीप थगा, ठीक है, बीप थगा, परंपरा, कोठरी की बात, शरणार्थी, कहानी संग्रह है, ठीक है। और देखिए इसमें आपका चार ठे ऑप्शन है, सच्चिदानंद, हीरानंद, वात्स्यायन, अज्ञेय, प्रेमचंद, ठीक है। उसके बाद देखिए ये जैनेन्द्र, इलास चंद्र जोशी, ठीक है। तो जो क्वेश्चन नंबर आपका नब्बे है, ठीक है, इसके लिए आपका सही ऑप्शन ए है, ठीक है, सच्चिदानंद, हीरानंद, वात्स्यायन, अज्ञेय। क्लियर है आपको सारी चीजें? तो क्वेश्चन नंबर नब्बे भी आपको क्लियर, ठीक है। चलिए आगे के भी क्वेश्चन को सॉल्व कर लेते हैं। आज के इस वीडियो में पूरा का पूरा हम क्वेश्चन खत्म कर देते हैं, ठीक है। देखिए इक्यानवे नंबर क्वेश्चन है आप लोगों का, ठीक है, कि ध्रुव यात्रा कहानी है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर इक्यानवे है, ध्रुव यात्रा कहानी है, ठीक है। आपको पढ़ने, ये यूपी बोर्ड में क्लास ट्वेल्थ वालों को पढ़ने को भी मिलेगा, ठीक है। देखिए ममता का आ, कालिया, ठीक है, जैनेन्द्र कुमार, ठीक है, कृष्णा सोबती, फणीश्वरनाथ रेणु, ठीक है। तो इसका सही ऑप्शन है जैनेन्द्र कुमार, ठीक है। ध्रुव यात्रा, ठीक है, ध्रुव यात्रा किसकी कहानी है? जैनेन्द्र कुमार की। क्लियर है आपको? चलिए अब आगे हम बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर बानवे, ठीक है, कि निम्नलिखित में से कौन सी रचना कहानी संग्रह है? ओके, और ये देख सकते हो आपको ये ऑप्शन दिया हुआ है, पूर की रात, कुटज, कुहासा और किरण रावत नर्सिंग होम में, ठीक है। तो देखिए जो क्वेश्चन नंबर बानवे है, ठीक है, इसके लिए फर्स्ट ऑप्शन से ये पूस की रात, ठीक है, पूस की रात जो है कहानी संग्रह, मतलब कहानी विधा की रचना है, ठीक है, एक कहानी संग्रह है पूस की रात, ठीक है। उसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर तिरानवे देखते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर तिरानवे आप लोग का है कि आधुनिक काल की महिला कहानीकार हैं। ओके, आधुनिक काल की आ, मतलब महिला कहानीकार है, इस आधुनिक काल की बात किया जा रहा है, ठीक है। तो देखिए इसका सही ऑप्शन, ठीक है, क्वेश्चन नंबर तिरानवे के लिए भी मुझे नहीं पता है, ठीक है, आप इसे ढूंढ लीजिएगा, ठीक है। आधुनिक काल की महिला कहानीकार आ, पता नहीं गई, ये महादेवी वर्मा तो हो नहीं सकती, ठीक है, ये ही मन्नू भंडारी मुझे लगती हैं, लेकिन मैं श्योर नहीं हूँ क्वेश्चन नंबर तिरानवे पे, ठीक है।
आप इसका आंसर ढूंढ लीजिएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर तिरानवे तिरानवे के बाद क्वेश्चन नंबर चौरानवे। क्वेश्चन नंबर चौरानवे है आवारा मसीहा रचना के लेखक हैं। ओके, अमृत राय, विष्णु प्रभाकर, भैरव प्रसाद गुप्त, नागार्जुन। इसका तो आई होप आप सब लोग आंसर जानते होंगे क्वेश्चन नंबर चौरानवे का, ठीक है, विष्णु प्रभाकर, ठीक है, आवारा मसीहा के लेखक विष्णु प्रभाकर हैं। क्लियर है आपको? चलिए उसके बाद हम क्वेश्चन नंबर पंचानवे देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर पंचानवे आप लोग अपनी स्क्रीन पे देख सकते हो, भूदान, ठीक है, भूदान यज्ञ के लेखक हैं, ठीक है, और आप लोग का ऑप्शन देख सकते हो डॉक्टर नगेंद्र, विनोबा भावे, जैनेन्द्र कुमार, मोहन राकेश, ठीक है। तो अगर क्वेश्चन नंबर पंचानवे की हम बात करें इसके सही ऑप्शन की कि भूदान यज्ञ के लेखक कौन है, तो वो है विनोबा भावे, ठीक है। भूदान यज्ञ जो है इसके लेखक विनोबा भावे हैं। क्लियर है आपको? चलिए उसके बाद क्वेश्चन नंबर हम छियानवे देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर छियानवे आप लोग देख सकते हो, हंस के संपादक थे। ओके, हंस एक पत्रिका थी, ठीक है, हंस के संपादक थे, आप लोग देख सकते हो। और इसका आप लोग को देख सकते हो, आप लोग को कई ठे ऑप्शन दिया है, वासुदेव शरण अग्रवाल, श्याम सुंदर दास, बाल मुकुंद गुप्त, प्रेमचंद। तो देखिए आप हंस पत्रिका के संपादक सीधे सीधे जानते होंगे प्रेमचंद जी हैं, ठीक है। आई होप आप लोगों को क्वेश्चन नंबर छियानवे भी क्लियर हो गया होगा, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर संतानवे देख लेते हैं, ठीक है। देखिए क्वेश्चन नंबर संतानवे है कि चांद, प्रभा और प्रताप पत्रिकाएं किस युग से संबंधित है। ओके गाइज, चांद, प्रभा और प्रताप ये सब जो पत्रिकाएं हैं भारतेंदु युग से संबंधित है, ठीक है। देखिए आपका ऑप्शन दिया भारतेंदु युग, द्विवेदी युग, शुक्ल युग, शुक्लोत्तर युग, तो इसमें सही ऑप्शन आपका फर्स्ट है, ठीक है, भारतेंदु युग। ये जो चांद, प्रभा और प्रताप ये जो पत्रिकाएं हैं, ठीक है, ये भारतेंदु युग से संबंधित है, यानी इनका प्रकाशन भारतेंदु युग में हो रहा था, ठीक है। आई होप आप लोग को क्लियर हो गया होगा ये भी क्वेश्चन, ठीक है। चलिए उसके बाद हम अंठानवे नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। अंठानवे नंबर क्वेश्चन आप लोग देख सकते हो, हिंदी के प्रचारार्थ, ठीक है, प्रचारार्थ बनारस अखबार का प्रकाशन किसने किया? ओके, ऑप्शन है आप लोग का बालकृष्ण भट्ट, राजा शिव प्रसाद सिंह, लक्ष्मण सिंह, सदासुख लाल, ठीक है, सदासुख लाल। ओके, तो देखिए क्वेश्चन नंबर अंठानवे के लिए आपका सही जो ऑप्शन है, ठीक है, वो राजा शिव प्रसाद सिंह है, ठीक है। हिंदी के प्रचारार्थ बनारस अखबार का प्रकाशन किसने किया, ठीक है, तो राजा शिव प्रसाद सिंह ने। आई होप आप लोग को ये भी क्वेश्चन क्लियर हो गया होगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर निन्यानवे देख लेते हैं, साहित्य संदेश पत्रिका के संपादक हैं। ओके गाइज, क्वेश्चन नंबर निन्यानवे है कि साहित्य संदेश पत्रिका के संपादक हैं। आपका ऑप्शन है राय कृष्ण दास, गुलाब राय, अज्ञेय महादेवी वर्मा, ठीक है। तो देखिए साहित्य संदेश पत्रिका के संपादक गुलाब राय जी हैं, ठीक है, आप लोग ये याद रखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। उसके बाद सौ नंबर प्रश्न आप लोग देख सकते हो, पुरस्कार कहानी के लेखक हैं। ओके गाइज, पुरस्कार कहानी के लेखक प्रेमचंद, जयशंकर प्रसाद, निर्मल वर्मा, भारतेंदु हरिश्चंद्र, ठीक है। तो देखिए पुरस्कार जो कहानी है इसके लेखक जयशंकर प्रसाद जी हैं, ठीक है।
तो इस तरह गाइस हमने आपके ये सौ तक के क्वेश्चन को सॉल्व कर लिए लगभग पाँच की छः वीडियोज में, ठीक है। आ, मैं छोटी छोटी वीडियो बनाया क्योंकि देखिए लंबी वीडियो हो जाती है एक ही में अगर सौ प्रश्नों कराते तो एक घंटे की लगभग हो जाती, तो आपको देखने में भी बोरिंग लगती, तो इसलिए मैंने कई वीडियोज में आ, इन सारे क्वेश्चन को सॉल्व किए हैं। तो अगर आप अभी तक पिछले क्वेश्चन को नहीं देखे हैं, पिछले वीडियोज को नहीं देखे हैं, तो उन सभी का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप जाकर देख सकते हैं। तो बस रहने देते हैं इस वीडियो में, मिलते हैं अगले वीडियो में। तो बस थैंक यू।